नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल गीता RASOI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। पेरेंट्स, आज हम आपको जो बहुत से पेरेंट्सों का कमेंट हमारे पास आया हुआ है कि हमारे जो बच्चे हैं वो बहुत ही दुबले पतले हो गए हैं और दूध पीना भी बहुत ही ज़्यादा कम कर दिया है और खाना खाना भी बिल्कुल कम कर दिया है, तो उसी का उपाय हम आपको घरेलू उपाय बताएंगे जो कि आपके बच्चों को भूख लगने लगेगी और आपका बच्चा मोटा भी हो जाएगा, तो आप दूध, आपका बच्चा दूध भी पीने लगेगा और वो उपाय माँ को करना है। बहुत से लोग होते हैं कि जो बच्चों के नज़र लगा देते हैं दूध पीने में, खाना खाने में, और ठीक ठाक बच्चे होते हैं तो उनको नज़र गोल मटोल होते हैं तो उनको नज़र लग जाती तो वो दूध पीना और खाना खाना छोड़ देते हैं, यानी बहुत ही कम कर देते हैं। खाते पीते तो हैं लेकिन बहुत कम कर देते हैं ताकि माता पिता बहुत ही चिंतित हो जाते हैं इस बारे में। हम चाहे जितना अच्छे डॉक्टरों को बच्चों को दिखा लें लेकिन बच्चों को हम जान नहीं पाते हैं। यही होता है कि चलो हम बच्चों को डॉक्टर के पास ले चलें और दवा ले आएँ चल के, जिससे कि बच्चे दवा खाते खाते और भी ज़्यादा अंदर उनकी जो इम्यूनिटी होती है वो कमज़ोर क्षमता होती जाती है। इसलिए बच्चों को ज़्यादा दवा पर भी नहीं रखना चाहिए और थोड़ा सा दिमाग भी लगाना चाहिए, सोचना चाहिए कि हम बार बार ये भी समझना चाहिए कि हमारे बच्चे को शायद ही नज़र लग गई हो खाने पीने में, बच्चा अच्छी तरीके से हमारा खा पी रहा था और अच्छी तरीके से उसकी हेल्थ थी, तो बच्चा हमारा क्यों खाना कम कर दिया। तो हम लोग इस बात पर नज़र बहुत ही कम डालते हैं और उस बात को इग्नोर कर जाते हैं। तो पेरेंट्स, आज मैं आपको ऐसा उपाय बताऊंगी कि आपके बच्चों का खाना पीना भी शुरू हो जाएगा और उनकी हेल्थ जो है वो भी बराबर सही आ जाएगी। तो ये उपाय माँ को करना है। क्या करना है कि आटे को जैसे हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं उसी तरीके से इतना थोड़ा सा आटा गूंद लेना है, साफ पानी में और स्वच्छ बर्तन में, साफ सुथरे बर्तन में गूंद लेना है और उसकी इतनी इतनी सी लोइयां बनाना है। पांच लोई आपको बनानी है। पांच लोई में आप उसको थाली में एक या प्लेट में किसी भी बर्तन में उनको पांचों को इकट्ठा कर लीजिए एक साथ, मतलब ऐसे किनारे से साइड से ऐसे ऐसे करके गोल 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 लगा दीजिए। जो पांचवी बचती है तो वो पांचवी को, चार को ऐसे ऐसे रख लीजिए, एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ, और उसको एक को बीचों बीच रख लीजिए आप। तो उनको उसको सात बार आपको बच्चे के ऐसे करके उतारना है, तो आप सात बार उतार लीजिए और फिर उसमें थोड़ा सा जल छिड़क दीजिए। जल छिड़कने के बाद आपको क्या करना है, ये आपको जो उपाय मैं बता रही हूँ ये सुबह ही आपको करना है। और ये ले करके ऐसे ही हाथ में ले करके आप गौ माता के या तो प्लेट में ले जाइए उसको, तो प्लेट सहित रख दीजिए। तो गौ माता जो है या बछड़ा हो उनके, गौ माता के बछड़ा हो या बछिया हो कि जिसने मतलब जन्म दिया हो, तो उस गाय को आप खिला दीजिए। और आपको ये करना कितने बार है, यानी कि उपाय आपको सुबह नहा धो करके और नहा धो करके स्वच्छ वस्त्र पहन करके आपको ये उपाय करना है। और करना कितने दिन है? ग्यारह दिन आपको करना है ये उपाय। हर बुधवार को मतलब ग्यारह बुधवार तक आपको गाय को खिलाना है। और पेरेंट्स अपने मन में जब आप गऊ को खिलाइए, गऊ माता को, तो अपने मन में मतलब जो भी प्रॉब्लम है बच्चे की, वो प्रॉब्लम कह लीजिए अंदर कि हमारे बच्चे को भूख नहीं लगती है या हमारे बच्चे को किसी ने नज़र लगा दिया है, मतलब जैसी भी वो हो, तो वो बच्चे के प्रति मनोकामना करके आप उसको गऊ को खिला दीजिए। तो पेरेंट्स आपका जो बच्चा है वो खूब दूध पीने लगेगा, खाना खाने लगेगा और जैसे ही उसकी हेल्थ टूटी हुई है तो उसकी हेल्थ बिल्कुल यूँ बन जाएगी बच्चे की। और जब बच्चा खाएगा पिएगा तो अंदर से बिल्कुल बच्चा सटीक हो जाएगा, आपका मजबूत बन जाएगा, उसकी जो हड्डियां हैं बिल्कुल मजबूत बन जाएगा और देखने में आपका बच्चा बहुत ही सुंदर और बहुत ही क्यूट लगेगा। तो ये उपाय करना आप ना भूलिए, ग्यारह दिन बुधवार। तो पेरेंट्स हर बुधवार को आपको ये ग्यारह बुधवार तक ये उपाय, ये तरीका, ये नुस्खा आपको आजमाना है, करना है। हमारे ऐसे ही नन्हे मुन्ने बच्चों, प्यारे बच्चों से, क्यूट जैसे बच्चों से जुड़े हुए ये अच्छे नुस्खे और अच्छे उपाय देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक ज़रूर से ज़रूर कीजिए और दूसरों में शेयर कीजिए ताकि ये दूसरे लोग भी देखें और सुनें और ये बच्चों के साथ अपना ये उपचार, ये अपना नुस्खा अपना सकें।